भाई, राजस्थान में भारतीय जनता पार्टी की उम्मीद की किरण बनी परिवर्तन यात्रा निकल चुकी है। चार अलग-अलग दिशाओं से निकलने वाली परिवर्तन यात्रा चारों दिशाओं से निकल चुकी है, लेकिन हवा यह है कि जिस तरीके के रिस्पॉन्स के इंतजार में भारतीय जनता पार्टी थी, उस तरीके का मामला जम नहीं पा रहा है। नमस्कार, मैं हूं आकाश और आप देख रहे हैं राजस्थान चौक। आज हम बात करेंगे भारतीय जनता पार्टी की परिवर्तन यात्रा की, जिसकी उम्मीद के चलते पार्टी सत्ता में परिवर्तन करना चाहती है। दरअसल राजनीतिक जानकारों का कहना है कि परिवर्तन यात्रा के सफल होने के जिस तरीके की उम्मीद पार्टी ने लगाई थी, उस तरीके की लहर अभी तक बन नहीं पाई है और आगामी विधानसभा चुनाव में परिवर्तन यात्रा से कोई भारी फर्क नहीं पड़ने वाला है। दरअसल राजस्थान की कई सीटों पर लोग पार्टी देखकर वोट नहीं करते, बल्कि उम्मीदवार देखकर वोट करते हैं। और ऐसे राज्य में इतने बड़े पैमाने पर जब एक यात्रा एक पार्टी द्वारा शुरू की गई है और ऐसी यात्रा में किसी स्थानीय नेता को मुख्य धारा में नहीं रखा गया है, तो जाहिर है कि ऐसी यात्रा विफल होने के कगार पर जा सकती है। पहले तो लग रहा था कि वसुंधरा आगे रहेंगी, लेकिन पार्टी ने उन्हें साइडलाइन कर दिया। फिर लगने लगा कि गजेंद्र सिंह शेखावत या फिर राजेंद्र राठौड़ चमकेंगे, लेकिन उनके हाथों से भी कमान लेकर पार्टी ने यह यात्रा की कमान केंद्रीय आला कमान के हाथों में दे दी और सभी यात्राओं की शुरुआत केंद्रीय आला कमान के नेताओं द्वारा ही की गई। पार्टी आलाकमान राजस्थान में जमकर जोर लगा रहा है कि राज्य में पार्टी कोई अच्छा हाल बना ले। पार्टी में आपसी गुटबाजी एक मुद्दा है और इसका प्रमाण कई अलग-अलग सीटों पर देखा जा चुका है। इसी बीच कांग्रेस नेता सालेह मोहम्मद ने यात्रा पर तंज कसते हुए कहा है कि यह परिवर्तन यात्रा कम और पर्यटन यात्रा ज्यादा लग रही है। हालांकि जो दूसरी परिवर्तन यात्रा केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह के नेतृत्व में बेणेश्वर धाम से शुरू हुई थी, उसमें लोगों का, पार्टी वर्करों का भारी उत्साह देखा गया था, लेकिन उसका कारण शायद अमित शाह थे, क्योंकि जनता उन्हें ही देखने और सुनने आई थी। उधर भाजपा ने अभी तक सीएम फेस की घोषणा भी नहीं की है और साफ कह दिया है कि यह चुनाव पीएम मोदी के चेहरे पर लड़ा जाएगा। खुद केंद्रीय मंत्री गजेंद्र सिंह शेखावत भी यह बयान दे चुके हैं कि यह चुनाव जो है मोदी बनाम गहलोत होगा। वसुंधरा समर्थक इस बात से खुश हैं कि अगर सरकार बनती है, पार्टी की अगर बहुमत आ जाता है, तो शायद पार्टी वसुंधरा को ही मुख्यमंत्री बनाएगी। लेकिन इस बात से परेशान भी हैं कि कहीं ऐसे ही साइडलाइन रहकर ना रह जाएं और फिर कहीं नजर ही ना आए।
गौरतलब है कि पार्टी में आपसी मतभेद बहुत ज़्यादा है। अगर आज सीएम बनना हो पार्टी का तो पार्टी से ही 10 उम्मीदवार हैं जो अपनी दावेदारी ठोक देंगे और उनके समर्थक ग्राउंड में आपस में लड़ने लगेंगे। और यही परिवर्तन यात्रा में भी हो रहा है, क्योंकि पार्टी वर्कर परिवर्तन यात्रा में जमा तो हो रहे हैं, लेकिन वहां पहुंचकर आपसी मतभेद में उलझ जाते हैं। अब देखना है कि परिवर्तन यात्रा क्या सही में सत्ता में परिवर्तन लेकर आती है या फिर पार्टी के नेताओं में ही परिवर्तन कर देती है। तब तक की जानकारी के लिए देखते रहिए राजस्थान चौक।